हैदराबाद से चलकर श्रमिक स्पेशल ट्रेन बारह सौ पचास मजदूरों को लेकर साढ़े पाँच बजे बांका पहुंची। साढ़े बारह सौ मजदूर जिले के ग्यारह प्रखंडों के बताए जा रहे हैं, जो सभी प्रखंड के सी ओ, बी डी ओ, थाना अध्यक्ष सहित जिले के डी एम, एस पी सहित सभी अधिकारी मौजूद थे। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने के लिए काफी मात्रा में पुलिस टीम लगी हुई थी। मेडिकल चेकअप करते हुए सभी मजदूरों को जिले के प्रखंडों में लगी बसों में बैठाया गया, जिसके बाद सभी को अपने अपने प्रखंड में भेजा गया, जहां प्रखंड स्तरीय क्वारंटाइन सेंटर में चौदह दिनों के लिए रखा जाएगा। सभी मजदूरों को सूधा पेड़ा व पानी दिया गया। वहीं जिलाधिकारी बांका सुहर्ष भगत स्टेशन से बाहर पहुंचकर मीडिया को जानकारी दिए कि आज बारह सौ पचास मजदूर पहुंचे, कल भी एक ट्रेन आएगी जिसमें इतने ही मजदूर आएंगे। मजदूरों को प्रखंड स्तरीय क्वारंटाइन सेंटर में भेजने के लिए तीन सौ बसों की व्यवस्था की गई है।
आने में कोई परेशानी हुई? खाना मिला था रास्ते में आपको? हाँ। और भाड़ा उड़ा भी लगा क्या? कहाँ जाना है आपको? क्या नाम हुआ आपका?
कोई परेशानी?
नहीं सर, कुछ नहीं, सब ठीक था।
खाना पीना, ट्रेन में भाड़ा भी लिया गया आप लोग से?
नहीं सर, वो सब कुछ भी नहीं लिया।
चलिए कुछ नहीं। कहाँ जाएंगे?
अभी Rajoun जाना है। जी सर।
Rajoun जाएंगे, बस लगी हुई Rajoun जाएंगे। और वो Rajoun जाके आप लोग को जैसा कि सरकार का आदेश है कि क्वारंटाइन में रखने की बात, तो वहाँ तो क्वारंटाइन में रहेंगे Rajoun.
जी सर। हाँ, रहना पड़ता है सर।
चलिए, क्या नाम है आपका?
सीता देवी।
वहाँ क्या करते थे आप?
वो डिस्पोजल कंपनी में काम करते थे।
जो डेडिकेटेड ट्रेन लिंगमपल्ली से चली थी वो अभी यहाँ पे करीब सवा पाँच बजे के आसपास प्लेटफॉर्म पे हमारे बांका डिस्ट्रिक्ट में आ गई है। इसमें करीब साढ़े बारह सौ लोग हैं और अधिकांश लोग बांका के ही हैं। मुझे लगता है कुछ लोग अन्य जिलों के भी होंगे आसपास के, bhagalpur, मुंगेर के। तो हम लोग अभी इन लोग को सबको यहाँ पे स्क्रीनिंग करा करके और जो पैकेट्स है, फूड पैकेट और सैनिटाइजर वो दे करके हम लोग सबका डॉक्यूमेंटेशन करा करके ब्लॉक्स भेज रहे हैं। अभी एक आधे घंटे के अंदर हम मुझे लग रहा है कि हम लोग यहाँ से ब्लॉक क्वारंटाइन सेंटर्स में भेजेंगे, जहाँ पे इन लोग का फिर डिटेल्ड रिपोर्टिंग हो जाएगी सबकी और सबका खाने वाने का हम लोग व्यवस्था हम लोगों ने ब्लॉक पे किया हुआ है। तो आज करीब साढ़े बारह सौ लोग आए हैं, हम लोग सबको यहाँ से डिस्पैच करें।
कितनी बसें से सर भेजा जा रहे हैं?
अभी हम लोगों ने पचास बसों की व्यवस्था की है। मुझे लगता है पैंतीस से चालीस बसेस में हम लोग सबको ब्लॉक के हिसाब से कर पाएंगे। और सारे ब्लॉक बसेस को थाना और सी ओ हैं सारे ब्लॉक्स के, थाना प्रभारी भी हैं हेडक्वार्टर अंचल के और सी ओ भी हैं। वो लोग स्कॉट करके अपने अपने अंचलों में ले जाएंगे जो क्वारंटाइन सेंटर्स बने हैं।
दूसरे डिस्ट्रिक्ट के भी सर हैं क्या?
हाँ, इसमें कुछ दूसरे डिस्ट्रिक्ट से भी लोग हैं, तो उन लोग हम लोग उनकी लिस्ट बना करके कंसर्न्ड जिला पदाधिकारियों से बात करके बस मंगवा के उन जिलों को हम लोग भेज देंगे।
Thank you sir.
हाँ, कल सुबह।
banka जिला में गृह मंत्रालय के निर्देश के बाद खुल रही इलेक्ट्रॉनिक, ऑटोमोबाइल और हार्डवेयर की दुकान, होटल, कपड़ा, बर्तन दुकानों पर रहेगी पाबंदी बरकरार। यह बातें banka के जिलाधिकारी सुहर्ष भगत ने एक प्रेस वार्ता में बताया। सुबह छह बजे से शाम छह बजे तक दुकानें खुली रहेंगी। आगे उन्होंने बताया कि तीस हजार राशन कार्ड आज जारी किए जाएंगे। वहीं banka के एस पी अरविंद कुमार गुप्ता ने बताया कि वाहन परिचालन में कोई छूट नहीं होगी। दोपहिया वाहन में सिर्फ एक लोग सफर करेंगे, जबकि कार में ड्राइवर सहित तीन लोग। साथ ही उन्होंने बताया कि अभी तक तीस लाख सैंतालीस हजार रुपये जुर्माना वसूले गए हैं। इकतीस लोगों पर एफ I R दर्ज किए गए हैं, जबकि पैंतीस लोगों की गिरफ्तारी की गई है। शराब में संलिप्त एस आई रामप्रीत पासवान को डी I जी के निर्देश पर नौकरी से बर्खास्त किया गया है। ये बातें एस पी अरविंद कुमार गुप्ता ने एक प्रेस वार्ता में पत्रकारों को बताया। banka के Belhar में क्वारंटाइन सेंटर पर कुव्यवस्था की भरमार है। कहीं सांप तो कहीं बिच्छू निकल रहे हैं। इससे सेंटरों में भर्ती लोगों में भय का माहौल है। यहां इक्कीस दिन क्या एक भी दिन रहना मुश्किल हो रहा है। टूरिज्म क्वारंटाइन सेंटर जिलेबिया मोड़ सरकारी धर्मशाला में बुधवार की सुबह सांप निकलने पर कामगारों में अफरा तफरी मच गई। मौके पर कोई लाठी डंडे या कोई कर्मी नहीं रहने के कारण सांप को मारा भी नहीं जा सका। सुबह तक शौचालय में पानी की व्यवस्था नहीं रहने के कारण शौच के लिए कामगार तड़पते रहे। बाद में पानी की व्यवस्था की गई। भोजन, नाश्ता, विश्राम के लिए दरी जाजिम की सुविधा भी नहीं थी। कर्मचारियों ने बताया कि झिकुलिया चौरा, गिधवा सहित हर एक गाँव के एक बच्चे सहित कुल पैंतीस लोग धर्मशाला में क्वारंटीन हैं, जहां ढंग की व्यवस्था नहीं है। गेट को भी बंद कर दिया गया है। रात में एक दरी पर तीन से चार लोगों को सोना पड़ता है, जिससे शारीरिक दूरी का भी फर्क मिट गया है। सी ओ नागेंद्र प्रसाद ने बताया कि करीब पंद्रह कामगार प्रातः दस बजे धर्मशाला पहुंचे। सभी के लिए भोजन का प्रबंध किया गया था। बुधवार को अट्ठाईस कामगारों को पहुंचाया गया। उक्त सभी कामगार बेंगलुरु से आए हैं। उक्त सेंटर में कुल कामगारों की संख्या तिरसठ हो गई है।
हाँ जी भाई साहब, ये देख लीजिए, Belhar प्रखंड के जिलेबिया मोड़ में क्वारंटाइन सेंटर में सांप घुस गया है। देखिए, ये देख लीजिए, देखिए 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 देखिए, रुकिए रुकिए रुकिए, देखिए देखिए, ये है जिलेबिया मोड़ के क्वारंटाइन सेंटर, देख लीजिए, देखिए देख लीजिए भाई साहब, ये देख लीजिए, Belhar प्रखंड के जिलेबिया मोड़ क्वारंटाइन सेंटर का है। यहाँ कोई व्यवस्था नहीं है, देख लीजिए देख लीजिए, एक छोटा बच्चा भी है, सुबह से कुछ नहीं खाया है। देखिए देख लीजिए, खाने के लिए रो रहा है। देखिए देखिए भाई साहब, कोई व्यवस्था मिला है
नहीं मिला है
आपको? देखिए कुछ मिला है?
अभी तक, कहाँ मिला है कुछ।
बोलिए भाई, कुछ मिला है?
और पन्नी में दाल चावल मिला है, वही मिला है और कुछ नहीं मिला है।
बोलिए मैडम, आपको कुछ मिला है अभी? बाबू कुछ खैली भोरे से?
नहीं, ठीक है, देख लीजिए भाई साहब, ये सब कोई देखिए, देख लीजिए।
banka में अवैध वसूली को लेकर जमकर बमबाजी हुई। इस घटना से चौदह लोग घायल हो गए हैं। सभी का इलाज सदर अस्पताल banka में किया गया। जिले में चांदन नदी पर बने पुल के ध्वस्त होने के बाद से आम लोग अन्य विकल्पों की मदद से अपना काम करते हैं। banka के नवटोलिया गांव के कुछ युवक नदी पार कराने को लेकर वसूली कर रहे थे। जब मजलिसपुर गांव के लोगों ने इसका विरोध किया तो दोनों में जमकर मारपीट हो गई। देखते ही देखते ईंट पत्थर चलने लगे और जिसके बाद बमबाजी शुरू हो गई, जिससे पूरा इलाका थर्रा उठा। इस बमबाजी में दोनों पक्षों से चौदह लोग घायल हो गए हैं। घटना की जानकारी मिलते ही मौके पर एस डी पी ओ दिनेश चंद्र श्रीवास्तव और एस डी एम मनोज चौधरी दल बल के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। प्रशासन के पहुंचते ही मामला शांत हुआ। साथ ही घायलों को इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया। गांव में पुलिस कैंप कर रही है। एस डी पी ओ दिनेश चंद्र श्रीवास्तव ने बताया कि रंगदारी मांगने पर मारपीट को लेकर प्राथमिकी दर्ज की जाएगी। मामले की जांच हो रही है।
डैमेज होने के बाद और आवश्यकता अनुसार लोग आना जाना कर रहे थे, साइकिल का चल रहा था। ऐसी सूचना मिली कि कुछ लोगों के द्वारा ठेले वाले से अवैध रूप से उगाही की जा रही थी। दूसरे पक्ष ने उसका विरोध किया या ठेले वाले ने पैसा देने से इनकार किया। इस पर बात बढ़ते बढ़ते बढ़ गई और बात और दोनों पक्षों में तू तू मैं मैं के साथ साथ ईंटा पत्थर भी चलने लगा। और अभी स्थिति पूरी तरह नियंत्रण में है और किसी तरह की कोई बात नहीं है। दोनों पक्षों पे कानूनी कार्रवाई की जाएगी। जो लोग घायल हैं उनको इलाज के लिए भेजा जाएगा।
बम उम चलने की भी बात सर आ रही है क्या?
सूचना मिली है, इसकी जांच कराई जाएगी।
banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के पवई गांव के पास भलुआर गांव का एक युवक ने शराब के नशे में जमकर उत्पात मचाया। जब लोगों ने इसका विरोध किया तो शराबी गाली गलौज करने लगा। ग्रामीणों ने बताया कि भलुआर गांव का बिट्टू कुमार शराब पीकर आने जाने वालों को गाली दे रहा था। इसी क्रम में शराबी ने गांव में दहशत फैलाने के उद्देश्य से मुख्य सड़क किनारे अवस्थित उमेश चौधरी के दरवाजे में धक्का मारा। जब उमेश चौधरी ने दरवाजा नहीं खोला तो शराबी गाली देने लगा और आस पड़ोस के लोगों ने ऐसा करने से मना किया तो शराबी ग्रामीणों से उलझ गया। ग्रामीणों ने शराबी के आतंक से परेशान होकर amarpur थाने में सूचना दी। सूचना मिलते ही amarpur थाने में पदस्थापित अवर निरीक्षक विजय शंकर सिंह एवं सहायक अवर निरीक्षक कपिल देव यादव पुलिस बलों के साथ पवई गांव पहुंचे, लेकिन पुलिस के पहुंचने तक शराबी अपने गुर्गे के साथ फरार हो गया था। थानाध्यक्ष कुमार सन्नी ने बताया कि घटना को लेकर अभी तक कोई आवेदन नहीं दिया गया है। आवेदन मिलने पर कार्रवाई की जाएगी। केंद्र सरकार द्वारा प्रवासी मजदूरों को अपने राज्य लौटने की अनुमति देने के साथ ही प्रवासी कामगारों के अपने राज्य वापस लौटने का सिलसिला शुरू हो गया। इसके लिए बॉर्डर चेक पोस्ट पर कड़ी मुस्तैदी की जा रही है। महाराष्ट्र के नागपुर से banka जिला के बाराहाट और Bounsi प्रखंड के उन्नीस कामगार panjwara स्थित झारखंड बॉर्डर चेक पोस्ट पर गुरुवार को पहुंचे, जहां मजदूरों की स्वास्थ्य जांच मेडिकल विभाग की टीम के द्वारा की गई और उन्हें वहां बाराहाट प्रखंड के मजदूरों को क्वारंटाइन सेंटर उच्च विद्यालय मोहनपुर में भेज दिया गया, जबकि Bounsi प्रखंड के मजदूरों को होम क्वारंटाइन में रहने का निर्देश देकर उन्हें अपने घरों की ओर भेज दिया गया। बाराहाट प्रखंड के ज्यादातर मजदूर लोढ़िया खुर्द पंचायत के हैं। इसको लेकर मुखिया प्रतिनिधि कुंदन कुमार ने बताया कि ये मजदूर नागपुर से पैदल ही उड़ीसा के रास्ते आ रहे थे, जहां उड़ीसा में इन्हें परेशानियों का सामना करना पड़ा था, जिसको लेकर उन्होंने panjwara के राजा सिंह की मदद से वहां के स्थानीय सांसद से बात कर उड़ीसा के सुंदरगढ़ जिला प्रशासन से झारखंड के गोड्डा जिला तक का पास निर्गत कराया और वहां से ये मजदूर पैदल panjwara तक पहुंचे।
क्या नाम हुआ आपका?
रोहित कुमार, नागपुर से।
कहाँ से आ रहे हैं आप? तो वहाँ से कब चले थे?
वहाँ से चले थे उनतीस तारीख को
तो आप गाड़ी से आए कि पैदल?
पैदल,
पैदल आए हैं। आपको कहाँ जाना है?
यहीं लौड़िया।
लोहड़िया, बारह प्रखंड है।
हाँ, बाराहाट प्रखंड।
स्कैनिंग आपका हो गया?
हाँ, अभी यहाँ से कर दिया।
चार तारीख के शाम को लगभग तीन बजे इन्हीं में से बच्चे के एक गार्जियन ने मुझे फ़ोन किया कि नागपुर से ये लोग पैदल चले आ रहे थे। उड़ीसा के जंगल में कुछ आदिवासी इलाकों में इन लोगों को रोक लिया गया था आदिवासियों के द्वारा और एक कमरे में बंद कर दिया गया था और जान से मारने की धमकी दी जा रही थी। बड़ी मुश्किल से मैंने उन बच्चों से संपर्क कर पाया, उनके गार्जियन से सूचना देने के बाद। फिर बच्चे लोग वहाँ रोने लग गए। हमने इनको इशारे बताया कि तुम लोग वहाँ मुँह से कुछ मत बोलो, चूँकि तुम्हारी भाषा को वो समझ नहीं पाएंगे।
जी। जी।
इशारे से उन लोगों को प्रणाम करो और बताओ कि हम भूखे हैं, ऐसे मुंह से बताओ कि हम खाए कुछ नहीं है, पेट दिखा के बताओ कि हम भूखे हैं।
जी।
फिर उन लोगों को दया आई, ये लोग रोने लगा, तो फिर उन लोगों को कमरे से खोल दिया गया।
जी।
कोई सामुदायिक भवन टाइप का कोई बिल्डिंग रहा होगा, खोल दिया गया। और इन लोगों को वहाँ रोड किनारे या गांव घर में जो आसपास के सड़क किनारे जो चापाकल था उससे पानी लेने भी नहीं दिया जाता था।
जी।
थक हार कर ये लोग नदी से पानी पी रहा था, फिर तालाब में गया पानी पीने, तालाब का पानी पीने, तालाब से भी लोगों को पीट कर भगा दिया गया। बहुत घबरा हुआ लग रहा था कि बच्चा आखिर कैसे आ पाएगा, सारे बच्चे गांव इलाके के ही थे। थक हार करके मैंने panjwara के लड़का है राजा जी बोल करके, बहुत कोऑपरेटिव लड़का है, उनको बताई हमने कि भाई ऐसी ऐसी बात है, उड़ीसा तरफ कोई है क्या आपने।
जी।
उन्होंने वहाँ के एक सांसद नितेश गंगादेव जी का फ़ोन नंबर दिया और उनसे उन्होंने पहले ही बात कर लिया था कि आपको ये इस नंबर से कॉल जाएगा, जरा सा बात कर लीजिएगा, मदद कीजिएगा। नितेश गंगा जी से बात हुई, काफ़ी मदद किया उन्होंने। फ़ौरन ही वहाँ उन्होंने अपने आदमियों को भेज करके पहले उन लोगों को खाना खिलवाया, एक जगह टिका करके किसी पंचायत भवन में टिका करके खाना खिलवाया।
जी।
खाना खिलवा करके वो जो उनका इलाका था उस क्षेत्र को पूरे पार कराते हुए गाड़ी से उनको भिजवाया गया।
जी।
आपका बीरमित्रापुर जगह है, बीरमित्रापुर उड़ीसा का कोई बॉर्डर है, वहाँ पर उन लोगों को भिजवाया गया।
जी।
फिर बीरमित्रापुर पहुँचने के बाद इन लोगों को वहाँ से गाड़ी से उतार दिया गया। फिर ये लोग छटपटाने लगा, चूँकि आठ नौ दिन से ये लोग पैदल चले आ रहा था नागपुर से, काफ़ी परेशान था, पैर इन लोगों का ज़मीन पर रखा नहीं जा रहा था।
जी।
फिर हम आसपास से पता किए कि वहाँ आसपास ज़िला कौन सा है, तो फिर पता चला कि वो ज़िला था आपका सुंदरगढ़। फिर सुंदरगढ़ के डी एम से हम लोगों ने कांटेक्ट किया, उन्होंने भरपूर मदद किया। वहाँ जितने मौजूद लड़का थे या जो वहाँ के आपके बैरियर पर जो कर्मी थे वहाँ बॉर्डर पर, उन लोगों ने मदद कर गाड़ी की व्यवस्था कराई, जिसका पंद्रह रुपये प्रति किलोमीटर की दर से हम लोगों ने पे किया। और सारे गाड़ी का पास बनाकर सात गाड़ी आई थी, सात गाड़ी का पास बनाकर गोड्डा तक के लिए पास मिला उन बच्चों को। फिर हमने आज सुबह सुबह चार तारीख के बाद और सात तारीख को वो लोग सुबह सुबह गोड्डा पहुंचा।